कई बार लोग कहते हैं, भारत को बड़ा करना है, देखो अमेरिका में कैसा है। भारत को बड़ा करना है, देखो चाइना कहां तक पहुंचा। भारत को महाशक्ति बनाना है, भारत को भारत के नाते बड़ा बनाना है। अमेरिका ने क्या किया? अमेरिका बड़ा तो बना है, बलाढ्य है, संपन्न है, ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में आगे है, लेकिन सारी दुनिया पर अपनी व्यवस्था लादने का डंडा चलाता है, क्योंकि अपनी छोटी सी जनसंख्या के लिए उसको बहुत सारे संसाधन चाहिए। चीन भी बड़ा बना है, आगे गया है, लेकिन अपने सामर्थ्य का उपयोग अन्य देशों के टुकड़े अलग करके अपने साम्राज्य का विस्तार करने के लिए करता है। क्या भारत को ऐसा बनना है? ये भारत नहीं है। भारत एक स्वभाव है। भारत ने जाना है। इतिहास ने जब आंखें खोली तब उसको ज्ञान संपन्न भारत मिला। वो ज्ञान क्या था? वो ज्ञान है संपूर्ण अस्तित्व की एकता का ज्ञान। अधूरे ज्ञान में आज भी दुनिया भटक रही है। बहुत प्रगति हुई है, बहुत सुविधाएं मिली है, बहुत सारा भौतिक ज्ञान का विस्तार हुआ है, परंतु आज भी कोरोना जैसी बीमारी सारे विश्व को दो साल के लिए पंगु बना देती है। और उस महाआपदा में सबसे आगे कौन रहता है, सबसे ठीक कौन रहता है? भारत रहता है। क्यों रहता है? क्योंकि अधूरी दृष्टि जो प्रचलित है उसके पास जोड़ने वाले तत्व का ज्ञान नहीं। भारत के प्राचीन पूर्वजों ने वो ज्ञान प्राप्त किया।